Hello everyone, welcome back to our channel Bondoflearning. आज हम इस वीडियो में कंप्यूटर की कुछ शॉर्टकट कीज़ के बारे में पढ़ने वाले हैं। ये कीज़ अगर आप प्रैक्टिकल कर रहे हैं कंप्यूटर पे, लैपटॉप पे, तो भी आपको आनी चाहिए और ये डायरेक्ट आपसे थ्योरी के पेपर में भी पूछी जा सकती हैं कि what is the shortcut key for copy, for cut, for paste. Okay, तो जो भी आपके सिलेबस में इन सभी में से कीज हैं वो आप लर्न कर सकते हैं, जो आपके लिए यूजफुल है वो आप लर्न कर सकते हैं। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। सबसे पहले कॉपी के लिए शॉर्टकट की होती है control plus C. Okay, it means कि आपको कंट्रोल जो की है उसके साथ में सी की जो की है, अल्फाबेट सी वाली, वो दोनों एक साथ जब आप प्रेस करते हैं तो आप कॉपी करते हैं उस चीज को। ठीक है, नेक्स्ट है पेस्ट। तो इसके लिए अगेन कंट्रोल प्लस वी होता है। कट के लिए होता है control plus X. Okay, undo के लिए होता है control plus Z and redo के लिए होता है कंट्रोल प्लस वाई। रीसाइज या स्क्यू के लिए होता है control plus W. Select all, जितने भी आपके टेक्स्ट हैं, आइटम्स हैं, अगर आपको उनको सबको सेलेक्ट करना है तो कंट्रोल ए कर सकते हैं आप। ओपन फॉन्ट के लिए कंट्रोल डी है। लेफ्ट अलाइनमेंट के लिए एल है। सेंट्रल के लिए ई है। राइट अलाइनमेंट के लिए कंट्रोल आर है। जस्टिफाई के लिए कंट्रोल जे है। न्यू ड्राइंग के लिए कंट्रोल एन है। सेव के लिए कंट्रोल एस है, जो कि ये वाली जो की है ये बहुत आपके लिए यूजफुल है। ये आप जो भी डॉक्यूमेंट अपना करते हैं उसको सेव करने के लिए डेफिनेटली आपको आनी ही चाहिए। ओपन के लिए कंट्रोल ओ है एंड प्रिंट के लिए कंट्रोल पी है। इसमें से बहुत सारे जो कीज हैं कंट्रोल के साथ वही अल्फाबेट हैं जो उनका नाम है, जैसे सेव है तो एस है, ओपन है तो ओ है, प्रिंट है तो पी है, ठीक है, कॉपी है तो सी है। तो ये तो बहुत सिंपल है। उसके अलावा एक दो में अगर अलग से कुछ आ रहा है जो आपके साथ मिक्स हो सकती हैं, जैसे कि अंडू एंड रीडू है, आपका कट है, ठीक है, तो वो आप आसानी से लर्न कर सकते हैं थ्रू दिस वीडियो। ओके, और भी कंप्यूटर पे मेरे, अ, मेरा एक, अ, वीडियो है जिसमें कि हमने कंप्यूटर के सारे पार्ट्स को डिटेल में प्रैक्टिकली मैंने जो कीबोर्ड है उसकी हेल्प से बताया हुआ है कि कौन सी की कहाँ होती है, कौन से, अ, की से हम क्या कर सकते हैं। वो वीडियो भी आप ज़रूर देखिएगा, चैनल पे अवेलेबल है, कंप्यूटर की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। उस वीडियो का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वो देख सकते हैं। वो वीडियो भी आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। तो ये था हमारा आज का वीडियो, आई होप आपके लिए यूजफुल रहेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much for watching.